जय माँ काली मित्रों, आपका हमारे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि होलाष्टक कब से प्रारंभ हो रहे हैं। इन दिनों में यानी होलाष्टक के आठ दिनों में हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और अगर हम पूजा पाठ की बात करते हैं तो इन आठ दिनों में हमें कौन सी पूजा पाठ करनी चाहिए। तो उसी से संबंधित ये वीडियो है, वीडियो को आप पूरा सुनिएगा तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। देखिए, होलाष्टक यानी होली के पहले जो आठ दिन होते हैं वो होलाष्टक कहलाते हैं। तो ये होलाष्टक जो होते हैं इनमें बहुत सारी चीज़ों की मनाही होती है, बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो आपको नहीं करने होते। उसका कारण ये होता है कि अगर आप वो कार्य करते हैं तो उन कार्यों का करना शुभ फल आपको नहीं देता है और वो कार्य सार्थक नहीं होते हैं। तो इसलिए जो होलाष्टक इस बार यानी 2023 में प्रारंभ होने जा रहे हैं वो 26 मार्च से प्रारंभ होने जा रहे हैं और छब्बीस छब्बीस मार्च से लेकर के 6 मार्च तक होलाष्टक रहेंगे और देश काल परिस्थिति के अनुसार एक दिन का अंतर हो सकता है। तो इसीलिए 26 फरवरी से 6 मार्च तक होलाष्टक रहेंगे। तो इन होलाष्टक में आप क्या करें, क्या ऐसे कार्य करें जिससे आपको शुभ फल प्राप्त हो। अगर हम पूजा पाठ की बात करते हैं, सबसे पहले पूजा पाठ की बात करते हैं। देखिए, ये जो आठ दिन होते हैं बहुत ही फलदायी होते हैं। पूजा पाठ की दृष्टि से अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। जैसा कि आपने देखा है, अभी अभी शिवरात्रि गई है, तो शिवरात्रि पर जिन लोगों ने जो साधनाएं की थी, एक दिवसीय साधना की थी, तो वो साधना को दोबारा चार्ज आप इन होलाष्टक में कर सकते हैं। यानी इन आठ दिनों में आप उसी मंत्र का जाप कर सकते हैं जो आपने शिवरात्रि पर किया था, या आपका कोई अपना पुराना मंत्र है जो आपने पहले जाप किया था और आप उसको दोबारा चार्ज करना चाहते हैं, तो ये आठ दिन आपके लिए विशेष रूप से फलदायी होते हैं। तो इन दिनों में आप उस मंत्र को जाप कर सकते हैं, कोई नियम ले सकते हैं, कोई भी अच्छा नियम इन आठ दिनों में आप ले सकते हैं। अगर हम साधना की बात करें तो साधना में तो सभी नियमों का पालन होता है, तो आप कोई सामान्य चीज़ भी उठा सकते हैं, कोई छोटा नियम भी उठा सकते हैं। जैसे कि आप आठ दिन की मंदिर की फेरी पकड़ सकते हैं। अगर आप चाहें तो मंदिर की साफ सफाई आठ दिन के लिए नियम ले सकते हैं, या फिर अगर आपके इष्ट देव हैं, आपने उनका कोई मंत्र जाप किया है तो उस मंत्र का जाप भी आप इन आठ दिनों में विशेष रूप से कर सकते हैं। और होली की जो रात होती है अपने आप में पूर्ण फलदायी होती है, उसके लिए अलग से वीडियो बनाई जाएगी, इसमें इतना ज़्यादा नहीं बता पाएंगे।
तो इन आठ दिनों में आप ये सभी कार्य करके एक विशेष फल प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही अगर आपकी कोई कामना है, यानी कामना पूर्ति हेतु अगर आप कोई साधना करना चाहते हैं तो इन आठ दिनों में आपको विशेष लाभ होगा। आप अपनी कामना हेतु कोई भी साधना कर सकते हैं। तो ये तो पूजा पाठ से संबंधित बात हुई। अब ये बात है कि इन होलाष्टक में हमें कौन से ऐसे कार्य हैं जो नहीं करने चाहिए या एक तरह से कह सकते हैं कि पूर्ण वर्जित होते हैं। देखिए, इन होलाष्टक में कोई भी नया कार्य प्रारंभ करना शुभ नहीं माना जाता है, क्योंकि इन दिनों को किसी कार्य को आरंभ करने की दृष्टि से शुभ नहीं माना जाता है। तो ऐसी परिस्थिति में होलाष्टक में कभी भी लगन का कार्य यानी विवाह का कार्य बिल्कुल नहीं करना चाहिए। विवाह का जो भी कार्य है या जो भी आपकी डेट निकलती है वो होलाष्टक के बाद निकलवानी चाहिए। होलाष्टक के दिनों में विवाह आदि का कार्य नहीं करना चाहिए। अगर आप गृह प्रवेश करना चाहते हैं तो गृह प्रवेश भी होलाष्टक में नहीं किया जाता है और कोई भी नए घर का जो निर्माण होता है, यानी अगर आप निर्माण प्रारंभ करने जा रहे हैं, अगर आपका निर्माण कार्य चल रहा है पहले से तो उसमें तो कोई परेशानी नहीं होती है। लेकिन अगर आप निर्माण कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं, गृह निर्माण का नींव रखना चाहते हैं, तो इन आठ दिनों में आपको वो नींव नहीं रखनी चाहिए। किसी भी प्रकार का कोई नया व्यापार आपको आरंभ नहीं करना है। कोई नया आभूषण आपको इन दिनों में नहीं खरीदना है। अगर आप किसी शुभ यात्रा पर जाना चाहते हैं, यानी उस यात्रा का कोई शुभ उद्देश्य है, तो कोशिश ये करें इन होलाष्टक में आप उसको स्थगित कर दें। हाँ, अगर आपकी व्यापार आदि की यात्रा है तो उसमें आप जा सकते हैं, लेकिन शुभ कार्य हेतु अगर आप कोई यात्रा करना चाहते हैं तो उसको स्थगित कर दें। अगर आप कोई नई शिक्षा प्रारंभ करना चाहते हैं तो नई शिक्षा बिल्कुल भी इन दिनों में प्रारंभ ना करें। होलाष्टक पूर्ण होने के बाद आप अपनी नई शिक्षा को प्रारंभ कर सकते हैं। नया वाहन इन दिनों में बिल्कुल ना खरीदें और साथ ही कोई भी नया काम जो आपके लाभ से संबंधित हो, आपके व्यापार से संबंधित हो या किसी भी योजना से संबंधित हो, वो आपको इन दोनों में प्रारंभ नहीं करना है। तो ये कार्य हैं। साथ ही आपको सोलह संस्कार, यानी जो हमारे सोलह संस्कार शास्त्रों में बताए गए हैं, उन सोलह संस्कार से में से दाह संस्कार को छोड़ करके बाकी के जो पंद्रह संस्कार हैं वो आपको इन दिनों में नहीं करने हैं। ये आप विशेष रूप से ध्यान रखें। अब ये बात आती है कि क्या-क्या सावधानी हमें रखनी चाहिए होलाष्टक के दौरान। देखिए, आप सभी जानते हैं होली और दिवाली पर टोटका, जादू, तंत्र, काला जादू, ये सभी कार्य कुछ लोगों के द्वारा किए जाते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में हमें सावधानी रखनी होती है, हमें बहुत ही संभल कर चलना होता है। होलाष्टक के दौरान आपको ध्यान रखना है कि आप अंधेरी जगह जाने से बचें जहाँ पर ज़्यादा अंधेरा रहता हो।
जब आप बाहर जाएं, बाहर से आने के तुरंत बाद अपने घर में अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो आते ही उनको तुरंत गोद में ना उठाएं, क्योंकि इस समय पर जो नकारात्मक शक्तियां होती हैं वह बहुत ही प्रबल रूप से तैयार रहती हैं। अगला, अगर आप किसी रास्ते से जा रहे हैं, किसी सड़क से गुजर रहे हैं, तो वहाँ पर आपने देखा होगा जगह जगह पर कूड़ों के ढेर लगे रहते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको उस कूड़े से बचकर निकलना है, क्योंकि कई बार कोई भी ऐसी तंत्र की वस्तु उस जगह पर रखी होती है, तो आपको उससे बच के निकलना है। इस बात की आपको विशेष सावधानी रखनी है। अगर सड़क पर कोई पहना हुआ कपड़ा आपको पड़ा हुआ मिलता है, किसी की पैंट, शर्ट, बनियान, कुछ भी साड़ी आदि आपको मिलती है, तो आपको उस कपड़े से बचकर निकलना है। उसको लांघना नहीं है, उसको लात नहीं मारनी है, उसको छूना नहीं है, तो उनसे आपको बचकर निकलना है। शमशान घाट के आसपास के रास्ते से जाने से बचें। कोशिश ये करें कि आप ऐसे रास्ते से ना ही निकलें। अगर आपके शहर या गांव के पास कोई नदी या नहर गुजरती है तो उसके आसपास जाने से भी बचें, क्योंकि वहाँ पर इस समय पर ज़्यादा से ज़्यादा तंत्र आदि के सामान पाए जाते हैं। वहाँ पर अलग-अलग प्रकार के तंत्र क्रिया की जाती हैं, तो आप वहाँ से जाने से बचें। सड़क पर पड़े हुए किसी भी मिट्टी के बर्तन को, दिए को लात ना मारे। अगर आपके कपड़े छत पर सूख रहे हैं तो अंधेरा होने से पहले उन्हें उतार लें। रात के समय कपड़े छत पर ना छोड़ें। छोटे बच्चों को शाम के बाद घर के बाहर ना जाने दें, ना खेलने दें। समय रहते उन्हें घर के अंदर कर लें, क्योंकि बच्चों के ऊपर ऐसी शक्तियां बहुत जल्दी प्रभाव करती हैं। तो ऐसे समय पर आप बच्चों का विशेष ध्यान रखें। इन आठ दिनों में अपने घर में गंगा जल के छींटे लगाएं, भगवान भोलेनाथ पे जल चढ़ाएं और जितना हो सके हनुमान चालीसा और बजरंग बाण का पाठ करें। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे, आप पे अपना पूर्ण आशीर्वाद बना के रखे। आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।